हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 4 मई 2021 मंगलवार, और आज की कुछ 12 बड़ी अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। और आपको पता है, मैं पिछले कल भी आपको बता चुका हूँ कि कल जो है हिमाचल कैबिनेट मीटिंग जो है होने वाली है और इसमें बहुत जो है इम्पोर्टेंट डिसीजन जो है आ सकते हैं। शिक्षण संस्थानों का फैसला आ सकता है, सब कुछ हम इसमें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। और इसके अलावा बात करें तो अभी जो है ये परीक्षाएं भी स्थगित कर दी गई हैं। बैंकों में काम है तो ये जान लो, और कॉलेज परीक्षाओं पर भी आ सकता है फैसला। तो अभी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या यहाँ पे उम्मीद है आने की, ठीक है। और इसके अलावा जो भी अपडेट्स होंगी वो भी मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों पहली अपडेट से। तो ये रही पहली अपडेट। हिमाचल में कोरोना के केस में रिकॉर्ड वृद्धि जारी, 24 घंटों में आए 2630 नए केस। कांगड़ा में सात सौ स-, सात सौ सत्रह यानी कि सबसे ज़्यादा केस कांगड़ा में आए हैं पिछले कल। बिलासपुर में 400, शिमला में 399, ऊना में 256, सिरमौर में 252, चंबा में 204, हमीरपुर में 132, सोलन में 108, कुल्लू में 92, आज 43 की गई जान। कुल मृतकों की संख्या 1599 अभी हो चुकी है। कुल संक्रमितों की बात करें यानी कि टोटल कंफर्म्ड केसेस अभी तक के कितने हैं तो वो हैं 1,07,121 और एक्टिव केस हैं 21,788 और आज 1526 हुए हैं, ठीक, यानी कि 1526 जो हैं ठीक हुए हैं। तो ये है दोस्तों कोरोना की लेटेस्ट अपडेट और ऑफिशियल अपडेट, ओके। और चलिए अभी मैं नेक्स्ट अपडेट आपको बता देता हूँ। तो नेक्स्ट अपडेट रही ये, तो जहाँ संक्रमण ज़्यादा वहाँ 14 दिन का सख्त लॉकडाउन। केंद्र ने राज्यों को दी है सलाह, 10% से ज़्यादा संक्रमण दर वाली जगहों पर हो पाबंदी। तो ये यहाँ पे कहा गया है, केंद्र ने राज्यों को सलाह दी है कि अगर, अ, जहाँ पर ज़्यादा संक्रमण है, कहीं जगह पे ज़्यादा संक्रमण है तो वहाँ पर 14 दिन का सख्त लॉकडाउन किया जाए, ठीक है। 10% से ज़्यादा संक्रमण दर वाली जगहों पर पाबंदी हो। इसके अलावा यूपी में अब 6 मई सुबह 7 बजे तक लॉकडाउन, चंडीगढ़ में भी 11 मई तक पाबंदी है। इसके अलावा हरियाणा में भी दोस्तों लॉकडाउन लगा दिया गया है 10 मई तक। और बात कर लेते हैं कुछ यहाँ पे, तो, अ, यही कहा गया है इसमें कि जहाँ पर ज़्यादा संक्रमण है वहाँ पर 14 दिन का सख्त लॉकडाउन लगाया जाए। और बाकी यहाँ पर देखते हैं तो बस यही है। इसके अलावा एक और अपडेट है, नई अपडेट है कि हिमाचल में 700 एम बी बी एस प्रशिक्षु देंगे सेवाएं। तो कल एक न्यूज़ आई थी, तो पूरे इंडिया के लिए अपडेट थी वो, तो उसमें कहा गया था कि अभी जो है M B B S final year वाले भी यहाँ पर अपनी सेवाएं देंगे।
ओके, तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो। और कोविड राहत सामग्री के आयात पर जीएसटी में छूट यहाँ पे दी गई है। और एमबीबीएस अंतिम वर्ष के छात्र करेंगे कोरोना ड्यूटी, ये भी हैं फैसले। बी ए बी एस सी या जीएनएम योग्य नर्सों को भी पूर्णकालिक कोविड नर्सिंग ड्यूटी में तैनात किया जाएगा। मेडिकल पेशेवरों को कम से कम सौ दिन के लिए तैनात किया जाएगा। कोविड वार्ड में सौ दिन सेवा पर सम्मान। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, आप देख सकते हो यहाँ पे। और चार माह टली नीट स्नातकोत्तर, तो नीट की परीक्षा जो है चार माह जो है अभी टाल दी गई है। चलिए दोस्तों ये कुछ यहाँ पे अपडेट थी जो मैंने आपको बता दी। चलिए नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। ये रही, सूबे में रिकॉर्ड पचपन मरीजों की मौत, मंत्री सरवीण चौधरी और एसीएस धीमान समेत दो हज़ार सात सौ अठतीस नए पॉजिटिव केस आए। इक्कीस हज़ार पार पहुंचा सक्रिय मरीजों का आंकड़ा। तो ये भी यहाँ पे न्यूज़ में आया हुआ है और ऑफिशियल में आपको बता चुका हूँ, पूरा पढ़ना चाहते हो यहाँ पे पढ़ सकते हो। ठीक, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। शिमला के नब्बे, मनाली डलहौजी के पचास प्रतिशत होटलों पर ताले। हिमाचल में बिना लॉकडाउन के ही पर्यटन कारोबार को करोड़ों की क्षति, हजारों युवा हुए बेरोजगार। धर्मशाला में पंद्रह मई तक होटल, सभी होटल बंद। कुल्लू मनाली के होटलों में ऑक्यूपेंसी पहुंची शून्य। डलहौजी में पचानवे होटलों के से घर भेजा स्टाफ। शिमला का एक होटल घर बैठे देगा दो माह का वेतन। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है और होटलों से रिलेटेड, और बाकी आप यहाँ पे देख सकते हो। और कहा गया है कि इसके बाद भी हालात नहीं सुधरे तो समस्या आएगी। एक शिमला की अधिकतर होटलों में एक दो कर्मी ही हैं। शिमला शहर के नब्बे फीसदी और मनाली, कुल्लू, चंबा के डलहौजी, सोलन के कसौली, चायल में पचास फीसदी होटल बंद हो चुके हैं। और इन्होंने जो है जो स्टाफ है उनको घर भेज दिया है। टैक्सी ढाबे वालों का काम और साहसिक गतिविधियाँ सब ठप हो गई हैं। तो ये कुछ यहाँ पे हालात है दोस्तों अपने हिमाचल में, देख सकते हो यहाँ पे यहाँ पे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। भारी बारिश से कुल्लू में घरों में घुस गया मलबा, गेहूं जो मटर की फसल को नुकसान। शिमला और पालमपुर में भी बारिश, कई जिलों में छाए बादल। तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है। छः सात मई को अधड़ ओलावृष्टि बारिश का येलो अलर्ट, नौ तक खराब रहेगा मौसम। तो ये आपके लिए दोस्तों वेदर अपडेट यानी कि मौसम की जानकारी। तो नौ मई तक यहाँ पे मौसम अभी ख़राब बताया गया है, बाकी आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके अलावा बर्फ़ की छः फीट दीवारें काट तेरह दिन में बहाल कर दिया गया महान मनाली लेह मार्ग। तो ये कुछ अपडेट है दोस्तों वेदर से रिलेटेड। और चलिए अभी नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। तो ये रही, प्रदेश में दस मई तक बैंकों में दो बजे तक ही होंगे लोगों के काम। तो अगर आपको किसी कोई काम है तो पहले लोग सोचते थे कि हम दो बजे के बाद जाएंगे, मतलब दूसरे टाइम में जाएंगे बैंकों में, बट अब ऐसा नहीं होगा। अब जो है हिमाचल में दस मई तक बैंक अपराह्न चार बजे बंद होंगे।
यहाँ पे दो बजे लिखा है, ओके। पब्लिक डीलिंग जो है सुबह दस से दोपहर दो बजे तक ही होगी, ओके। यानी कि अगर आपको कोई काम है तो आपका काम दस से दो बजे के बीच में ही होगा, अगर आप इसके बाद में जाओगे तो आपका काम नहीं होगा, ठीक है। राज्य स्तरीय बैंकर्स समिति एक मई तक लगाई गई बंदिशों को बढ़ाकर दस मई तक कर दिया है, तो इसमें भी यहाँ पे बंदिशें लगा दी गई हैं। और अभी तक बैंक बंद करने का समय शाम पाँच बजे रहता था। इसके अलावा पब्लिक डीलिंग का समय दस से चार बजे तक था। बैठक का बैठक में फैसला लिया गया कि दस तक हर शनिवार को भी बैंक बंद रहेंगे, बिना मास्क के बैंक शाखाओं में आने वाले लोगों को सेवा नहीं दी जाएगी। तो एक इम्पोर्टेंट अपडेट है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो आप यहाँ पे, ठीक। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, कोविड नियमों का पालन ना किया तो और की जाएगी सख्ती, जयराम। सीएम बोले कोरोना काल में निजी बस ऑपरेटर दिखाए मानवता, करेंगे उनसे बातचीत। दोस्तों इसके ऊपर भी कल जो है मीटिंग में इसके ऊपर भी बात हो सकती है, बसों को लेकर भी यहाँ पे कल कैबिनेट मीटिंग में बात हो सकती है। केंद्र से मांगे पाँच हज़ार खाली ऑक्सीजन सिलेंडर अस्पतालों में आउटसोर्स पर भरेंगे पद। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि कोविड नियमों के पालन को लेकर लोग गंभीरता नहीं दिखा रहे हैं, ऐसे में चलता रहा तो आने वाले समय में और सख्ती की जाएगी। उन्होंने कहा कि कोरोना काल में निजी बस ऑपरेटरों को भी मानवता दिखानी चाहिए, इस मुश्किल दौर में साथ देना चाहिए। सरकार उनसे वार्ता करने का प्रयास करेगी। चंबा दौरे पर पहुंचे मुख्यमंत्री ने सोमवार को पत्रकारों से ये बातें कही। तो ये कुछ यहाँ पे अब दोस्तों अपडेट है, ठीक है। तो पूरा पढ़ना चाहो तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, डेढ़ साल बाद भी नहीं निकला बीपीएड पहले सेमेस्टर का परिणाम, अंक देने का प्रारूप ही तैयार नहीं कर पाया है एचपीओ का शारीरिक शिक्षा विभाग। दोस्तों इसके अलावा बात करें तो बीएड का रिजल्ट भी अभी तक नहीं निकला है। तो आप सभी से अगर कोई देख रहा है वीडियो को तो रिक्वेस्ट है कि बीएड का रिजल्ट भी जल्दी निकालें और बीपीएड का रिजल्ट भी जल्दी निकालें, क्योंकि बीएड को भी अक्टूबर में हुए थे एग्ज़ाम, तो अभी तक उनका रिजल्ट नहीं आया है। तो आप खुद ही देख लो, बीएड का रिजल्ट इनसे नहीं निकला है अभी तक, तो जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के फॉर्म उन्होंने भरवाए थे तो वो कब होगा, अपने आप ही आइडिया लगा लिया करो आप, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, खड़ी रही निजी बसें, एचआरटीसी ने परेशान होने नहीं दिए यात्री। सुबह आठ से शाम चार बजे तक लोकल डिपो की बसों ने लगाए एक सौ बाईस अतिरिक्त चक्कर, पचास फीसदी ऑक्यूपेंसी की बंदिशें से कई जगह नहीं रुकी बसें। हड़ताल के बावजूद चलती रही चिंतपूर्णी बस सर्विस की सात बसें। मांगे ना पूरी हुई तो चलेगी नहीं चलेगी बसें, ये आप यहाँ पे कहा गया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे पिक्चर में। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, बैठक कैबिनेट बैठक कल दसवीं के विद्यार्थी होंगे प्रमोट, लॉकडाउन पर होगा मंथन। हड़ताल पर चल रहे निजी बस ऑपरेटरों को राहत दे सकते हैं हिमाचल सरकार। शिक्षण संस्थान दस मई के बाद भी बंद रहने पर जो है कड़ा फैसला हो सकता है, बंदिशें होंगी और कड़ी। तो यहाँ पे कल जो है दोस्तों बैठक होने वाली है पीटर ऑफ शिमला में, बुधवार साढ़े दस बजे ये बैठक शुरू हो जाएगी और उसके ऊपर जो है लॉकडाउन लगाने पर भी मंथन इसके ऊपर हो सकता है। वहीं बस ऑपरेटरों की मांगों को लेकर भी अनिश्चित का हड़ताल जो शुरू हुई है उस पर भी चर्चा हो सकती है और उन्हें सरकार कुछ राहत दे सकती है। इसके अलावा शिक्षण संस्थानों को दसवीं के बाद भी बंद रखने पर बैठक में फैसला हो सकता है। इसके अलावा बंदिशें बंदिशों के भी कड़ा होने के आसार है। दसवीं के विद्यार्थियों को प्रमोट करने को लेकर शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर ने बताया कि कैबिनेट बैठक में रखने के लिए प्रस्ताव शिक्षा विभाग ने तैयार कर लिया है। बारहवीं कक्षा की परीक्षाओं को लेकर जो है सीबीएसई के फैसले का इंतजार किया जाएगा। परीक्षाओं से पहले विद्यार्थियों को पर्याप्त समय दिया जाएगा। बैठक में कॉलेजों की परीक्षाओं के आयोजन पर भी फैसला होगा कि कॉलेज कॉलेज के एग्ज़ाम कब तक कंडक्ट हो सकते हैं, कब तक करवाने की उनकी योजना है, इसके ऊपर भी फैसला हो सकता है। तो अभी तो सत्रह तक बंद है, ठीक है, और अभी बाद में देखेंगे, कल देखते हैं क्या ये फैसले लेते हैं। ओके, अभी कल देखते हैं कि क्या ये फैसले लेंगे यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट अपडेट, तो ये रही, स्कूल कॉलेज खुलने पर ही लागू होगी नई शिक्षा नीति गोविंद। तो कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर से राष्ट्रीय नीति शिक्षा नीति को लागू करने की प्रक्रिया की भी प्रभावित हुई है। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर ने बताया कि विभागीय स्तर पर कई योजनाएं तैयार कर ली गई हैं। स्कूल और कॉलेजों के खुलने पर ही नीति लागू की जाएगी। तो ये यहाँ पे अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही दोस्तों, एच एस समेत कई परीक्षाओं का प्रस्तावित शेड्यूल वापस यहाँ पे ले लिया गया है। बात हो रही है यहाँ पे एच पी पी एस सी यानी कि हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की। तो आपको बता दूं कौन कौन से इनके एग्ज़ाम इन्होंने पोस्टपोन किए हैं। तो 25 जुलाई को इनका होना था एच एस का। इसके अलावा 20 मई को होनी थी मैकेनिकल इंजीनियर के प्रवक्ता पद के लिए, इक्कीस मई को होनी थी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, बाईस मई को होनी थी इंजीनियरिंग सिविल की, और इसके अलावा बात करें तेईस मई को होनी थी वर्कशॉप अधीक्षक की, चौबीस मई को होनी थी ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग प्रवक्ता की, और कंप्यूटर बेस्ड ये टेस्ट होने थे, और तीस मई को रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर की जो है एग्ज़ाम होना था उसे भी अभी पोस्टपोन कर दिया गया है, भी अभी नहीं होगी। ठीक है, 2021 की जो रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर के फॉर्म अभी भरे थे वो भी अभी नहीं होगी परीक्षा आपकी। ठीक है, विश्वविद्यालय की पहल हॉस्टलों के बंद कमरों को आइसोलेशन सेंटर बना सकती है सरकार। तो ये भी आप देखते हो इधर भाषा शास्त्री और कला अध्यापक के लिए काउंसलिंग स्थगित, तो ये भी काउंसलिंग यहाँ पे स्थगित कर दी गई है। तो दोस्तों ये थी आज के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.